किसान भाइयों, आज की शानदार वीडियो में मैं आपको ऐसा पावर रीपर दिखाऊंगा जो कि डीजल इंजन के साथ आता है और 3 कन्वेयर बेल्ट के साथ आता है। इससे आप डेली दस हजार रुपए कमा भी सकते हैं और इसके साथ साथ जितनी भी फसलें आपकी छोटी फसलें हों, बड़ी फसलें हों, वो इससे आप सभी फसलें काट सकते हैं। इसकी आपको पूरी जानकारी मिलेगी। और यह प्रोडक्ट आता है किसान विला की तरफ से जो कि मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। इसकी आपको कंप्लीट जानकारी मिलेगी, प्राइस कितना है, कैसे खरीद सकते हैं और इसके क्या-क्या फीचर हैं, कैसे काम करता है। चलो दोस्तों शुरू करते हैं। जो दोस्त पहली बार हैं वो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और जो लोग फेसबुक पे देख रहे हैं वो फॉलो करें। तो दोस्तों इस मशीन की जहां जानकारी के लिए हमारे साथ सर भी हैं। सर जी नमस्कार।
नमस्कार सर।
एक घंटे में कितना इसकी खपत है डीजल की और एक एकड़ की कटाई कितने समय में हो जाती है?
एक एकड़ की कटाई ये लगभग एक घंटे में आसानी से काट देता है। कोई भी नया ड्राइवर भी होगा, आप पहली बार ही ड्राइव कर रहे हो तो आप आसानी से एक एकड़ काट सकते हो।
एक घंटे में कितना इससे डीजल लगता है?
सर डीजल की खपत की बात करें आप तो ये कम से कम 700 से 800 एम एल डीजल घंटे का लेता है।
मात्र 700 से 800 एम एल डीजल लगता है।
700 से 800 नहीं
हम इससे मात्र 50 से 60 रुपए खर्चे में एक एकड़ की कटाई कर सकते हैं।
जी।
इससे हम कौन-कौन सी फसलें काट सकते हैं?
सर इसमें आप विशेषकर सोयाबीन, धान, गेहूं, जो 4 फीट तक की जो अब मक्का बाजरा डेयरी फार्म में यूज़ कर सकते हो, जो मवेशी के लिए लोग चारा लगाते हैं वो भी आसानी से काट सकते हो। और जो भी मल्टीपर्पज़ फसल है जितनी भी है, जो हाइट 4 से 5 फीट तक की हाइट है, उसमें इसमें कुछ भी चेंज नहीं करना है।
जितने भी हैं।
ऐसा नहीं कि गेहूं के लिए आपको ये आगे वाला बदलना है कि वो बदलना, कुछ भी चेंज नहीं करना, डायरेक्ट स्टार्ट करके कोई सी फसल में डाल सकते।
आप इस फील्ड में घूमते हो, किसान इस मशीन को लेके एक दिन में कितना कमा सकता है?
सर कमाने का तो ऐसा है कि इसकी कोई लिमिट ही नहीं है।
जी
अगर किसान चाहे तो इसमें एक बैटरी लगा के रात में भी काम कर सकता है इससे, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं, दिन रात चलाओ उसको।
ओके, तो कोई दिक्कत नहीं है उसको, डे नाइट मशीन को चलाएं कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ।
तो किसान भाइयों मान के चलो इससे आप एक दिन में, अ, 10 से 15 एकड़ भी काट लेते हैं। अगर आप 2000 रुपये पर एकड़ भी लेते हैं तो आप एक दिन में 20 से लेके 35,000 रुपये तक कमा सकते हैं। ये अगर आपकी कैपेसिटी पे डिपेंड करता है। अगर आप डे नाइट काम करते हैं तो और भी ज़्यादा इससे कमा सकते हैं। करना चाहूँगा हैंडलिंग की। हैंडलिंग पे आपको पूरा कंट्रोल मिलता है और दोनों टायरों को आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं, अपने हाथ से कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों इसको आप यहीं से रिवर्स भी कर सकते हैं और फॉरवर्ड भी इसको चला सकते हैं। और यहाँ से आपका जो रिपर कंट्रोल होगा और यहाँ से आपका इंजन कंट्रोल होगा, यानी कि ये मूव करेगा। और यहाँ से आपका एक्सीलेट आप इसको कर सकते हैं और यहाँ पर इसका स्टॉप बटन दिया गया, यानी कि पूरा कंट्रोल इसका आपके हाथों में रहता है। और दोस्तों सबसे जरूरी होता है इंजन पार्ट। तो इसके अंदर ग्रीव्स कंपनी का जो कि मेड इन इंडिया कंपनी है उसका डीजल इंजन लगाया गया है। डीजल इंजन के दो बड़े फायदे हैं, एक तो एवरेज आपको बहुत अच्छी मिलती है, तेल की खपत बहुत कम होती है और जो, जो ये पावर देता है पेट्रोल इंजन के मुकाबले ज्यादा पावर ये देता है। इसका मैकेनिक आपको लोकल मिल जाता है, जहां पर आपका ट्रैक्टर रिपेयर होता है, ऑटो रिपेयर होता है, वहां पर आप इस डीजल इंजन को रिपेयर करा सकते हैं। इसमें जितने भी पार्ट लगाए गए हैं वो आप इंडिया के किसी भी कोने से हार्डवेयर वाले से आपको आसानी से मिल जाएंगे, क्योंकि जो हमारा ट्रैक्टर वाला रीपर होता है, जो हमारे किसान ट्रैक्टर वाला यूज करते हैं, उसी स्पेयर पार्ट से इसका अगले वाला रीपर बनाया गया ताकि हमारे किसानों को स्पेयर पार्ट की कभी कोई दिक्कत ना आए। और अब मैं बात करना चाहूंगा इसके रीपर की क्या-क्या खासियत है। मैं आपको पास से दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर देख सकते हैं एक कन्वेयर बेल्ट है, दूसरी कन्वेयर बेल्ट है और तीसरी कन्वेयर बेल्ट है। और 3 कन्वेयर बेल्ट का ये फायदा होता है कि छोटी फसलों के साथ साथ बड़ी फसलें मक्का, ज्वार भी आप इससे बड़ी आसानी से काट सकते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसकी वारंटी कितनी है और इसका प्राइस कितना है। वारंटी की बात करें तो 6 महीने यानी कि पूरे सीजन की लगभग जो हमारे किसानों का सीजन होता है उसकी पूरी आप इसको वारंटी मिल जाती है। अगर हम इसकी कीमत की बात करें, 1,46,000 रुपए इसकी कीमत है। बहुत सारे किसान कहेंगे इसकी आम रिपरों से कीमत ज़्यादा है। दोस्तों इसकी कीमत ज़्यादा नहीं है क्योंकि इसके अंदर डीजल का इंजन लगाया गया है। आमतौर पे आपको रिपर मिलते हैं उनमें पेट्रोल का इंजन लगा दिया जाता है। आमतौर पे आपको रिपर मिलते हैं कि उनमें इतनी अच्छी बिल्ड क्वालिटी नहीं होती, 3 लेयर वाला रिपर सिस्टम नहीं होता है और कहीं ना कहीं उनके इंजन में भी झोल होता है क्योंकि वो चाइना से इम्पोर्टेड इंजन होते हैं, सस्ते वाले, चीप वाले। तो इसलिए आपको इसकी जो आपको कीमत देंगे उसके बदले आपको एक अच्छा प्रोडक्ट मिलेगा जो कि आपका लाइफ टाइम तक साथ देगा। सबसे अच्छी बात यह है कि ये कैश ऑन डिलीवरी पे है, यानी कि पैसा आपको तब देना है जब ये प्रोडक्ट आपके घर पे आएगा। दोस्तों अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो कंपनी का WhatsApp नंबर और एड्रेस हमने डिस्क्रिप्शन और स्क्रीन में दिया गया है। अगर आप इसको एप्लीकेशन से या वेबसाइट से ऑर्डर करना चाहते हैं तो फार्म बाबा का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो वहां से भी आप इसको खरीद सकते हैं। उम्मीद है किसान भाइयों आपको एक शानदार जानकारी देखने को मिली होगी। तो इस वीडियो को लाइक भी करें, लाइक से शेयर करें ताकि ये शानदार प्रोडक्ट हमारे और किसानों तक पहुंचे। और जो लोग अब तक हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी जरूर दबाएं और जो लोग फेसबुक पे देख रहे हैं वो फॉलो करें। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।